Adisebaba.
वो नए साल की शाम थी और चारों तरफ बर्फ गिर रही थी। सब लोगों के घर बहुत खूबसूरती से सजे हुए थे। रंग बिरंगी चमकती हुई सजावट और जगमगाती रोशनी से भरा एक बड़ा सा क्रिसमस ट्री। अचानक दरवाजे पे किसी के खटखटाने की आवाज आई। क्लेरा, जो घर में सबसे छोटी थी, दरवाजे की तरफ बड़ी ही खुशी से जाने लगी और उसने दरवाजा खोला। उसके अंकल अपने साथ बहुत सारे तोहफे लेकर आए थे। जब क्लेरा ने इतने सारे तोहफे देखे तो वो बहुत खुश हुई। अपने तोहफे खोलने के लिए आधी रात तक इंतजार नहीं कर सकती थी। उसे तोहफा फौरन चाहिए था। उसके अंकल क्लेरा को नाराज नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने उसे तोहफा दिया। बहुत ही खुशी के साथ उसने अपना तोहफा खोला। ये बाकी तोहफों के मुकाबले सबसे अच्छा तोहफा था। उसके अंकल का तोहफा एक अजीब से चेहरे वाला नट क्रैकर था, जिसकी लाल नाक और पतली मूछें थीं। क्लेरा को ऐसा खिलौना पहले कभी नहीं मिला था। ये नट क्रैकर खिलौना उसे बहुत पसंद आया। वो इस खिलौने के साथ खेलने लगी और डांस करने लगी। क्लेरा के नटखट भाई को अपना तोहफा पसंद नहीं आया और उसने उसे फेंक दिया। उसे क्लेरा का नट क्रैकर ज़्यादा पसंद आया, इसलिए वो उसे क्लेरा से लेने की कोशिश करता रहा।
ये मुझे चाहिए।
नहीं नहीं, ये मेरा है।
आखिरकार उसका भाई उसके हाथ से वो नट क्रैकर उठा के चला गया।
सुनो फ्रिट्ज, मेरा खिलौना मुझे वापस कर दो, जाके अपने खिलौने से खेलो।
मुझे वो चूहा बिल्कुल पसंद नहीं। ये नट क्रैकर मेरा है।
प्लीज फ्रिट्ज, मेरा नट क्रैकर मुझे वापस कर दो।
ये लो। <laughs>
जब क्लेरा अपना खिलौना उठाने के लिए उसके करीब गई, उसने देखा कि उसका एक हाथ जमीन पर टूटकर गिरा हुआ था। क्लेरा बहुत ही उदास हो गई और रोने लगी।
फिक्र मत करो क्लेरा, मैं उसे ठीक कर दूंगा।
आधी रात गुजर चुकी थी। नए साल का जश्न खत्म हो गया था और सारे बच्चों की तरह क्लेरा भी बहुत थक गई थी और वो सो गई। पर वो नट क्रैकर के बारे में बार बार सोचे जा रही थी।
मुझे यकीन है कि अंकल नट क्रैकर को ठीक कर देंगे।
वो अपने अंकल को देखने के लिए बेड से नीचे उतरी।
और वो जल्दी से लिविंग रूम में जा पहुंची और उसने देखा नट क्रैकर ठीक होके उस क्रिसमस ट्री के पास पड़ा हुआ था। क्लेरा बहुत खुश हुई और उसने नट क्रैकर को गले लगाया और सुकून से सो गई। कुछ देर बाद क्लेरा को कुछ आवाज़ें सुनाई देना शुरू हो गईं और हल्के से उसने अपनी आंखें खोली। उसे लगा कि वो एक ख्वाब देख रही है और इसीलिए वो फिर से सो गई। उसको ये नहीं पता था कि उसी वक्त उसने नेवरलैंड जाने के लिए अपनी यादें शुरू कर दी थीं। वो आवाज़ें फिर से आने लगीं, जैसे कि चारों तरफ चूहे आवाज़ें कर रहे हों। क्लेरा ने एक बार फिर अपनी आंखें खोलीं। घर का सारा फर्नीचर अब काफ़ी बड़ा लगने लगा। क्रिसमस ट्री जहाँ पर वो सो रही थी अब एक बड़ा पेड़ लग रहा था। क्लेरा अब पूरी तरह से जाग गई थी और उसी वक्त उसे एक एहसास हुआ कि सारी चीज़ें बड़ी नहीं हो रही थीं, बल्कि वो खुद छोटी हो गई थी। और उसने देखा कि चूहों का बादशाह अपने सिपाहियों के साथ आगे बढ़ रहा था। क्लेरा काफ़ी डर गई और वो भागना चाहती थी, पर उन बड़े चूहों ने उसे रोक लिया। उन्होंने क्लेरा को घेर लिया और हल्के हल्के उसकी तरफ बढ़ने लगे। उसी वक्त नट क्रैकर भी जिंदा हो गया।
तुम यहाँ क्यों खड़ी हो क्लेरा? हम उस पेड़ पर चढ़कर यहाँ से भाग सकते हैं।
क्लेरा और नट क्रैकर ऊपर चढ़ गए और ऊपर वाली मंजिल पर कूद कर चढ़ गए।
हम भागकर कहाँ जाएंगे?
ये तो तुम्हारा घर है, तुम्हें ही पता होगी कोई ऐसी जगह जहाँ ये चूहे हमें ढूंढ ना सके।
क्लेरा भाग रही थी और नट क्रैकर कहीं नजर नहीं आ रहा था। चूहे घर की चारों तरफ फैल गए थे और वो क्लेरा को ढूंढ रहे थे। तभी नट क्रैकर एक खिलौने की दुकान पर जा पहुंचा। उसने देखा कि काफी सारे छोटे सिपाही खिड़की की तरफ बैठे हुए थे। उसने एक पत्थर उठाया और उस शीशे को तोड़ दिया।
सिपाहियों, तुम यहाँ कर क्या रहे हो? मेरी दोस्त क्लेरा मुसीबत में है। चूहों का राजा अपनी फौज के साथ उसे पकड़ने की कोशिश कर रहा है।
अचानक वो सारे सिपाही जिंदा हो गए और खिड़की के बाहर कूदकर नट क्रैकर के पीछे भागने लगे। जब नट क्रैकर घर में वापस आया तो घर बहुत फैल चुका था। चूहों ने सारे घर को गंदा कर दिया था।
नट क्रैकर और उसके सिपाहियों ने अपनी तलवारें निकाली और चूहों के राजा और उनके सिपाहियों के साथ लड़ने लगे। वहां सिपाहियों से ज्यादा चूहे मौजूद थे। काफी सिपाही मर गए। नट क्रैकर की हालत खराब थी, उसे भी काफी चोटें आई थीं। क्लेरा जहां छुपी हुई थी वहां से बाहर आ गई। उसे लगा उसे कुछ करना चाहिए, पर वो इतनी छोटी थी कि उसे लगा कुछ भी करना मुमकिन नहीं होगा। चूहों का राजा नट क्रैकर के पास गया और उसने तलवार नट क्रैकर के चेहरे के करीब बढ़ाई। क्लेरा पीछे से चिल्लाई और उसने अपना जूता चूहों के राजा की तरफ फेंका।
तुम गंदे चूहे!
जूता उड़कर चूहों के बादशाह के सर पे जा लगा। चूहों का बादशाह जमीन पर बेहोश होकर गिर पड़ा। अपने बादशाह को जमीन पर पड़ा देख बाकी चूहे जान गए कि हम ये जंग हार चुके हैं और इसलिए वो सारे चूहे अपने बादशाह को लेकर घर से बाहर चले गए। क्लेरा नट क्रैकर के पास जा पहुंची। वो बेहोश जमीन पर पड़ा हुआ था। क्लेरा अपने घुटनों पर बैठकर रोने लगी।
<laughs> नट क्रैकर, उठ जाओ।
अचानक एक परी क्लेरा के पीछे नमूदार हुई। अपने नीले कपड़े, पंख और लॉलीपॉप जैसे जादुई छड़ी के साथ वो परी बहुत ही खूबसूरत दिख रही थी। परी क्लेरा को रोते हुए नहीं देख पा रही थी और इसलिए उसने अपने जादू का इस्तेमाल किया। और उसी वक्त नट क्रैकर एक खूबसूरत शहजादे में तब्दील हो गया। क्लेरा नट क्रैकर को शहजादे में तब्दील देखकर बहुत हैरान हुई। शहजादे ने अपना हाथ बढ़ाया और फिर वो दोनों डांस करने लगे। ये सब जादू जैसा था। क्लेरा को एहसास हुआ कि वो हवा में उड़ रही थी। और वहां नमूदार हुई कैंडी परी। काफी सारी बाकी परियां भी वहां मौजूद थीं। वो परियां क्लेरा और शहजादे को कैंडी लैंड ले गईं। कैंडी के बने पेड़, जेली बीन के फूल, गुलाबी तितलियां, सुनहरे टॉफी के सेब, वो एक जादुई जगह थी।
क्लेरा अपनी कहानी बताने लगी और उसके साथ जो कुछ भी हुआ वो भी।
मुझे पता है तुम्हारे साथ क्या हुआ था। डरो मत क्लेरा, तुम हमारे साथ महफूज हो।
कुछ देर बाद वहाँ एक बांसुरी की मीठी धुन पूरी जगह फैल गई और फिर परियां और रंग बिरंगे फूल नाचने लगे। कुछ देर बाद नट क्रैकर और क्लेरा भी डांस करने लगे। चारों तरफ नाचते हुए रंग बिरंगी पेड़, लॉलीपॉप्स और कैंडीज। क्लेरा और शहजादे को अचानक ये एहसास हुआ कि वो स्टेज पर हैं। जब बांसुरी की वो धुन खत्म हो गई, क्लेरा ने आसपास देखा। वो स्टेज पर थी और लोग तालियों से उसकी बहुत तारीफ कर रहे थे। क्लेरा ने नीचे झुककर उनका शुक्रिया अदा किया और खुशी से उसने अपनी आंखें बंद कर ली।
क्लेरा, क्लेरा,
तभी उसकी माँ ने उसे आवाज़ दी और फिर क्लेरा ने अपनी आंखें खोली। उसने अपने आसपास देखा, फिर देखा कि नट क्रैकर उसकी गोद में था। हैरानी के साथ उसकी माँ उसे देखने लगी। उसे पता नहीं था कि क्लेरा ख्वाबों में खो गई थी।
बेटा, क्या तुम पूरी रात यहाँ सोई थी? माँ, मैं मैं पर मुझे सब कुछ कितना सच लग रहा था।
अपने ख्वाब में फिर से जाने की खुशी में क्लेरा ने अपनी आंखें बंद कर लीं। एक जमाने का जिक्र है, एक बहुत पुराना जोड़ा जंगल के करीब रहा करता था जो कि खुशहाल जिंदगी गुजार रहा था। उनको दुख था तो बस एक औलाद का। एक दिन जब बूढ़ी औरत एक कुकी डो बना रही थी, उसका शौहर उसके पास आया।
डार्लिंग, आज क्या बना रही हो?
अरे भाई, मैं आज जिंजर ब्रेड बना रही हूँ।
उस औरत ने उस डो में जिंजर ब्रेड का शेप काटा। उसे ओवन में रखकर वो जिंजर ब्रेड के बनने का इंतजार करने लगी। पूरे घर में उस जिंजर ब्रेड की खुशबू आने लगी। उसने ओवन ग्लव्स पहने और उसे बाहर निकाला और अब उसे सजाने का वक्त था। उसने उसकी आंखें किशमिश से बनाई और उसकी नाक बंटी से, और उसके बाद उसने कुछ क्रीम यूज करी उसके बाल और कपड़े बनाने के लिए, और आखिर में उसने ली चेरी ताकि वो बटन्स बना सके। उसने एक दफा फिर उसको देखा और बोला।
अरे मेरी जिंजर ब्रेड कितनी अच्छी दिख रही है, पर मुझे लगता है कि कुछ डालना रह गया है।
बूढ़ी औरत ने उसे एक दफा फिर देखा।
ओह, इसका मुंह, मैं इसका मुंह बनाना भूल गई हूँ।
उसने जिंजर ब्रेड का मुंह क्रीम से बनाया।
ओह, अब मेरी जिंजर ब्रेड बिल्कुल तैयार हो चुकी है।
और उसी वक्त कुछ नाकाबिले यकीन सा हुआ।
शुक्रिया।
तुम बात कैसे कर रहे हो?
जिंजर ब्रेड मैन जल्दी से खड़ा हुआ और बोला,
हाँ, मैं तो भाग भी सकता हूँ।
जिंजर ब्रेड मैन टेबल से नीचे उतरा, चेयर पर, चेयर से जमीन पर और जमीन से गार्डन की तरफ निकल पड़ा।
वापस आओ, वापस आओ।
बूढ़ी औरत चिल्लाई और वो जिंजर ब्रेड के पीछे भागना शुरू हो गई।
भागो भागो, मुझे कोई नहीं पकड़ सकता, मैं एक जिंजर ब्रेड मैन हूँ।
बूढ़ी औरत अपने घर से बाहर निकली और जिंजर ब्रेड का पीछा करने लगी। बूढ़ी औरत के शौहर ने देखा कि उसकी बीवी भाग रही है तो उसने पीछे से आवाज दी,
अरे तुम कहाँ भाग रही हो?
बूढ़ी औरत ने अपने शौहर को जवाब दिया कि
मेरी जिंजर ब्रेड भाग गई है, मैं उसे पकड़ने की कोशिश कर रही हूँ।
शौहर ये देखकर बहुत हैरान हुआ कि जिंजर ब्रेड चल रहा है और मेरी बीवी उसके पीछे भाग रही है। थोड़ी देर चलने के बाद जिंजर ब्रेड मैन एक रैंच के पास आया। एक गाय ने उसे देख लिया।
आ, ये तो बड़ा प्यारा है, मैं इसे खा जाऊंगी।
गाय भी जिंजर ब्रेड को पकड़ने के लिए उसके पीछे भागती रही।
रुको, भागो नहीं, मुझे तुम्हें खाना है। आओ आओ, जितनों को चाहो मेरे पीछे लगा दो, पर मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। मैं जिंजर ब्रेड मैन हूँ।
बूढ़ी औरत और वो गाय जिंजर ब्रेड का पीछा कर रही थी और इस बार एक पिग ने उसको देख लिया।
ये तो किसी जिंजर ब्रेड की खुशबू है। रुको, मैं भी आ रहा हूँ तुम्हें खाने के लिए।
जिंजर ब्रेड मैन ने पिग को जवाब दिया,
ये इंसान, आओ, हैवान भी आ जाओ, पर मुझे कोई नहीं पकड़ सकता। मैं हूँ जिंजर ब्रेड मैन।
जब वो भाग रहे थे, जिंजर ब्रेड मैन आगे, पीछे बूढ़ी औरत, उससे पीछे गाय और उससे पीछे पिग, तो चिकन भी उनके पीछे भागना शुरू हो गई।
ये तो मेरा खाना होना चाहिए।
और चिकन भी उनके पीछे भागने लगी।
तुम चाहे जितना भी तेज भाग लो जिंजर मैन, मैं तुम्हें पकड़ ही लूंगी।
आओ, सब मिलके मेरा पीछा करो। इंसानों, हैवानों, सब आ जाओ। तुम क्या मुझे पकड़ोगी? मेरा नाम है जिंजर ब्रेड मैन।
जिंजर ब्रेड मैन आगे, पीछे बूढ़ी औरत, उससे पीछे गाय और पिग और उससे पीछे मुर्गी। वो सब जिंजर ब्रेड का पीछा कर रहे थे, लेकिन कोई भी उसे नहीं पकड़ पा रहा था। जिंजर ब्रेड मैन बहुत खुश था कि कोई भी उसे नहीं पकड़ पा रहा था।
यस, मैं एक ऐसा जिंजर ब्रेड मैन हूँ जो दुनिया में सबसे तेज भाग सकता हूँ। इसका मतलब है कि दुनिया में कोई भी मुझे पकड़ नहीं सकता।
जब वो थोड़ा आगे बढ़ा तो उसने देखा कि पानी की बहुत बड़ी नदी है और वो रुक गया क्योंकि उसे याद आया कि पानी उसे पिघला सकता है।
अब क्या करूं?
बूढ़ी औरत, गाय, पिग और मुर्गी उसके पास आए और उसी वक्त एक चालाक लोमड़ी उसके पास आई।
हेलो, अगर तुम्हें तैरना नहीं आता तो मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ।
जिंजर ब्रेड मैन कुछ सोचने लगा।
तुम मुझे खा जाओगे।
तुम इसकी फिक्र मत करो, मैं तुम्हें खाने नहीं तुम्हें बचाने के लिए यहाँ आया हूँ।
जिंजर ब्रेड मैन ने लोमड़ी की बात मानी और उसकी पूंछ पर बैठ गया और उसे जोर से पकड़ लिया। लोमड़ी जल्दी से पानी में गई और तैरने लगी। दूसरी तरफ बूढ़ी औरत, गाय, पिग और मुर्गी नदी के कोने पर खड़े होकर सिर्फ जिंजर ब्रेड को जाते हुए देख रहे थे और वो ये सोच रहे थे कि अब हम जिंजर ब्रेड को कैसे पकड़ेंगे। वो पानी के अंदर आगे जाते गए और पानी ऊपर आने लगा।
अरे भाई संभल के, मैं डूब ना जाऊं कहीं।
मेरी पीठ बहुत मजबूत है।
जिंजर ब्रेड जल्दी से उसकी कमर पर आ गया और कुछ देर बैठ गया, लेकिन कुछ देर बाद पानी फिर ऊपर आने लगा और जिंजर ब्रेड बस डूबने ही वाला था।
मुझे लगता है तुम डूब जाओगे। तुम ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम मेरी गर्दन की तरफ आ जाओ?
जिंजर ब्रेड मैन उसके सर पर आकर खड़ा हो गया और लोमड़ी अपना सर पानी में नीचे ले जा रहा था।
पानी अब सर के ऊपर जा रहा है। तुम ऐसा करो, मेरी नाक पे आकर बैठ जाओ।
और जिंजर ब्रेड मैन उसकी नाक पर आ गया। जैसे ही वो जमीन को छूने वाले थे, लोमड़ी ने जल्दी से अपनी नाक से जिंजर ब्रेड को हवा में उछाला और जिंजर ब्रेड हवा में था और जिंजर ब्रेड सीधा हवा से नीचे आकर लोमड़ी के मुंह में गिरने ही वाला था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब जिंजर ब्रेड हवा में था तो एक कौवा आया और उसे उठाकर ले गया और लोमड़ी देखता ही रह गया। जिंजर ब्रेड ने इंतजार किया कि कौवा थोड़ा नीचे आए और वो सवाल करे कि
क्या तुम भी मुझे खाना चाहते हो?
जब कौवे ने बोलने के लिए अपना मुंह खोला तो जिंजर ब्रेड नीचे गिर गया और भागने लगा।
भागो भागो भागो, इंसान, जानवर, परिंदे, हर किसी ने कोशिश कर ली, लेकिन कोई भी मुझे पकड़ नहीं पाया। मैं हूँ असली जिंजर मैन।
जिंजर ब्रेड मैन भागता रहा और रुका नहीं। अगर आपको जिंजर ब्रेड भागता हुआ दिखे तो उसे पकड़िएगा नहीं, क्योंकि वो एक जिंजर ब्रेड मैन है और कोई भी उसे पकड़ नहीं सकता। एक जमाने का जिक्र है, एक आदमी अपनी बेटी के साथ रहा करता था। वो आदमी हमेशा अमीर बनना चाहता था, लेकिन कोई उसकी बात सुनता ही नहीं था। मिला की कहानी सीधा बादशाह के पास जा पहुंची। बादशाह ने उसे महल बुलाया और मिला को एक सबक सिखाना चाहा, लेकिन मिला जरा सा भी हिचकिचाया नहीं।
बादशाह सलामत, मेरी बेटी किसी भी चीज को सोने में तब्दील कर सकती है।
बादशाह ने उसकी बात पर यकीन नहीं किया।
अच्छा, अगर ऐसा है तो उसे कल ही यहाँ लेकर आओ, हम भी तो देखें वो क्या करती है।
जब मिला ने अपनी बेटी को बताया तो वो डर गई।
पापा, आपने फिर झूठ बोला, मैं अब क्या करूंगी?
उसको बहुत शर्म आ रही थी। अगले दिन मिला और उसकी बेटी बादशाह के महल में आ पहुंचे। बादशाह अपने कमरे में उस लड़की को लेकर गए और उस कमरे में उस सारा सामान मौजूद था जो मिला ने मांगा था।
शाम से पहले ये सब सोने में तब्दील हो जाए, वरना ऐसी सजा मिलेगी कि तुम लोग जिंदगी भर याद रखोगे।
बादशाह ने मिला को जेल में बंद कर दिया और उसकी बेटी के सामने दो सिपाही खड़े कर दिए। उस लड़की ने सारे सामान को देखा और वो जोर जोर से रोने लगी।
पापा,
अचानक एक रोशनी कमरे में आई और जब रोशनी कमरे से चली गई, एक अजीब सा छोटा सा इंसान वहां आ पहुंचा।
अरे तुम क्यों रो रही हो?
बादशाह ने कहा है कि इस स्ट्रॉ को सोने में बदल दूं, पर मैं ये नहीं कर सकती, पर मैं नहीं कर सकती।
मैं तुम्हारे लिए ये कर सकता हूँ, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ इसके बदले में तुम मुझे क्या दोगी?
लड़की ने अपना नेकलेस उतारा और उस इंसान को दे दिया। जैसे ही उस लड़के को नेकलेस मिला, वो उस स्पिनिंग व्हील के पास बैठा और उसे घुमाने लगा। जब वो व्हील घूमने लगा तो रस्सी सोने की बनती गई।
थोड़ी ही देर में उस छोटे इंसान ने सबको सोने में बदल दिया और जैसे ही वो वहां पर आया था बिल्कुल वैसे ही वहां से चला गया। और अब सुबह हो चुकी थी। जब बादशाह अंदर आया और उसने देखा कि सोना वहां पर है तो वो बहुत हैरान हुआ।
मैं तो समझा था कि तुम्हारा बाप झूठा है, लेकिन मैं तो हैरान हो गया।
लड़की को लगा कि अब वो बाहर चली जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं था।
अगर तुम आजाद होना चाहती हो तो सुबह तक ये सब सोने में बदल दो।
लड़की दोबारा से रोने लगी और वो इंसान दोबारा वहां आ पहुंचा।
मैं तुम्हारा एक काम दोबारा कर सकता हूँ, लेकिन उसके बदले में तुम मुझे क्या दोगी?
उस लड़की ने सबसे कीमती अंगूठी उतार कर उसे दे दी।
मैं आपको ये अपनी कीमती अंगूठी दे सकती हूँ जो मुझे मेरी माँ ने तोहफे में दी थी।
उसने वो अंगूठी ले ली और स्पिनिंग व्हील को दोबारा घुमाना शुरू कर दिया। स्पिनिंग व्हील जितनी देर तक घूमता रहा, सारी रस्सियां दोबारा सोने की बनती गईं। सुबह तक वो सब खत्म हो गई। सारी बास्केट सोने से भरी हुई थी। बादशाह अंदर आया और वो हैरान हो गया। इस बार उसने पूरा कमरा भर दिया।
अगर तुम सारे ही सामान को सोने में तब्दील कर सकती हो तो क्यों ना मैं तुम्हें यहीं रहने दूं और तुमसे शादी कर लूं।
जैसे ही बादशाह कमरा छोड़कर गया, वो छोटा इंसान दोबारा आ गया, लेकिन इस बार लड़की के पास उसे देने के लिए कुछ नहीं था। छोटे इंसान ने बोला, जब तुम्हारी शादी हो जाएगी तो तुम्हें मुझे कुछ देना होगा और इसी की वजह से मैं तुम्हारी मदद करूंगा। उस लड़की ने उसकी बात मान ली। इस बार वो छोटा इंसान बहुत तेज काम करने लगा। जितनी देर स्पिनिंग व्हील घूमता रहा, रस्सियां सोने की बनती गईं। सुबह दोबारा हो गई थी और बादशाह दोबारा आया। उसने सोना देखा और वो बहुत खुश हुआ। बादशाह ने उससे शादी का पूछा और लड़की ने हाँ कर दी। कुछ वक्त गुजरने के बाद महारानी के पास एक बच्चा था। एक दिन जब महारानी अपने बच्चे को सुला रही थी तो वो छोटा इंसान दोबारा आया।
क्या तुम अपना वादा भूल गई जो तुमने मुझसे किया था?
नहीं, मैं नहीं भूली, पर मेरे बच्चे को मत लेके जाना।
छोटे इंसान ने उससे बहुत माफी मांगी और उसे एक मौका और दिया।
अगर तुमने तीन दिन में मेरा नाम और पता नहीं लगाया तो मैं तुम्हारे बच्चे को ले जाऊंगा।
ये बोलते ही वो वहां से चला गया। उसने एक सिपाही को बुलाया और इस शहर में रहने वाले तमाम लोगों के नाम मंगवाए।
सिपाही एक कागज पे लिखकर सारे नाम ले आया और सुबह उसने वो कागज महारानी को दे दिया। सुबह वो छोटा इंसान दोबारा आया और महारानी से पूछा कि उसका नाम क्या है, और महारानी कागज पे लिखे हुए सारे नाम बोलने लगी।
क्या डेविड है?
नहीं।
रॉबर्ट?
नहीं।
टॉम?
नहीं।
पीटर?
नो।
जब महारानी ने सारे नाम पूछ लिए तो उस छोटे इंसान ने कहा,
इनमें से कोई नहीं। अभी तो मैं जा रहा हूँ, लेकिन कल दोबारा फिर आऊंगा।
और वो वहां से चला गया। महारानी ने अपने सिपाही को दोबारा बुलाया और दूसरे शहर में रहने वाले तमाम लोगों के नाम मंगवाए। अगले दिन की सुबह सिपाही सारे नाम लेकर आ गया। उसने वो कागज महारानी को दिया और वहां से चला गया। जब सूरज तुलू हुआ वो छोटा इंसान दोबारा आया।
तो तुमने मेरा नाम जानने की कोशिश की?
पाटिजा, हंस?
नहीं। नहीं।
मुस्तफा?
नहीं।
गस्टव?
जितने भी नाम उसने लिए कोई भी नाम सही नहीं था।
कल का दिन आखिरी है, मैं कल फिर आऊंगा। तुम मेरा नाम नहीं जान सकोगी। <laughs>
छोटा इंसान दोबारा से वहां से चला गया। महारानी ने अपने सिपाही को बुलाया और इस बार बोला कि वो बहुत सारे शहर घूम कर आए और सारे नाम लेकर आए। अगले दिन की सुबह सिपाही महारानी के पास आया और उससे बताया कि कल रात उसने क्या देखा।
मैं एक जंगल से गुजर रहा था। मैंने देखा कि एक छोटा सा बौना नाच रहा है और वहाँ के पेड़ भी नाच रहे थे। वहाँ से अजीबो गरीब आवाज़ें आ रही थी। वो बच्ची मेरी होगी, वो बच्ची मेरी होगी, लेकिन उसको नहीं पता चलेगा कि मेरा नाम रम्पलस्टिकल है।
महारानी ये सब सुनकर बहुत खुश हुई और सुबह हो गई। छोटा इंसान दोबारा आया। जब महारानी से उसने अपना नाम पूछा तो महारानी ने उसे जताया कि जैसे उसको उसका नाम नहीं पता और दूसरे नाम लेने लगी। अपना सर हिलाते हुए वो छोटा इंसान इनकार करता गया। जब तक महारानी गलत नाम लेती गई वो छोटा इंसान खुश होता गया। आखिर में महारानी ने उसका नाम लिया।
क्या रम्पलस्टिल्स्किन है?
लेकिन लेकिन ये सब कैसे हो गया? ये नाम कैसे तुम्हें पता चला? आखिर मेरे पीछे तुमने किसको लगा दिया था?
वो छोटा इंसान तेज तेज कूदने लगा और जमीन टूटने लगी, और जैसे ही उसने हटना चाहा उसका पैर फंस गया और जमीन और टूट गई और वो नीचे गिर गया। आखिरकार महारानी को उससे छुटकारा मिल गया और उसके बाद महारानी सीधा बादशाह के पास गई और सब बताया जो कुछ हुआ। बादशाह ने देखा कि महारानी अपने किए पर शर्मिंदा है और उन्होंने उसे माफ कर दिया। और उसके वालिद के लिए बादशाह ने उन्हें एक सजा देने का फैसला किया और उन्होंने उसे महल से बहुत दूर भेज दिया। और उसके बाद बादशाह, मलका और उनका बच्चा हमेशा के लिए खुश रहे।